आप सबका स्वागत करता हूं Business Katha यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं Shivam Mishra, corporate world researcher and public speaker. My dear friends, आज इंडिया के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि securities और शेयर्स को लेकर बड़े कंफ्यूज रहते हैं। उन्हें ये नहीं पता कि securities ज्यादा बड़ी टर्म होती है या शेयर्स ज्यादा बड़ी टर्म्स होते हैं। तो my dear friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि securities क्या होते हैं और इश्यू ऑफ securities कितने तरीके से होते हैं और हमारे भारत देश के अंदर इश्यू ऑफ securities से रिलेटेड कितने Governing laws हैं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट शुरू करते हैं ये वीडियो और चलते हैं हम अपने व्हाइट बोर्ड पर। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि securities क्या होते हैं आपके। देखिए जो securities की मीनिंग है ना, वो हम कंपनीज एक्ट 2013 से ही पूछ लेते हैं। देखिए कंपनीज एक्ट 2013 कहता है, कंपनीज एक्ट का सेक्शन 2 क्लॉज 81 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 कहता है कि सर जो securities होंगे वो होगा जो कि डिफाइन होगा किसमें, section 2 clause H of securities contracts regulation act 1956। मतलब कि कंपनीज एक्ट 2013 कहता है कि सर securities की मीनिंग वो मीनिंग होगी जो कि डिफाइन होगी किसमें, सेक्शन 2 क्लॉज एच किसके, securities contracts regulation act 1956 का, राइट। अब देखिए, अब जो हम लोग देख लेते हैं कि सर जो सेक्शन 2 क्लॉज एच है किसका, securities contract act, contract regulation act 1956 का, उसमें क्या मीनिंग लिखी हुई है securities की। तो देखिए section 2 clause H of securities contract regulation act 1956 कहता है कि सर securities एक ब्राउडर टर्म है जिसके अंदर stocks, shares, debentures, bonds, units और अदर मार्केटेबल securities कवर हो जाएंगे। स्टॉक्स तो आपको पता ही है, जब हम शेयर्स को रेशनलाइज कर देते हैं तो वो हमारे स्टॉक्स बन जाते हैं, और शेयर्स आपको पता ही है, डिबेंचर्स भी आप जानते होंगे सर एक डेट इंस्ट्रूमेंट होता है, बॉन्ड्स भी आप जानते होंगे, यूनिट्स आप जानते होंगे। यूनिट्स लाइक जब म्यूचुअल फंड्स में आप इन्वेस्ट करते हैं तो वहां पे आपको यूनिट्स खरीदने पड़ते हैं, राइट। और अदर मार्केटेबल securities, इसके अलावा जितनी भी मार्केटेबल securities होंगी, फॉर एग्जांपल अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटी भी होगी तो सर वो भी आपका securities के अंडर काउंट होगा, राइट। तो चलिए सर अब हम थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं कि जो कंपनीज होती है वो securities issue क्यों करती हैं। देखिए सर, कंपनी को ना कभी-कभी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स होती है, कंपनी को कभी-कभी पैसे की जरूरत पड़ जाती है। सर किन किन केसेस में कंपनी को पैसे की जरूरत पड़ती है? मान लीजिए सर कंपनी ने किसी से लोन ले रखा है, तो सर कंपनी को वो जो लोन है वो रीपेमेंट करना पड़ेगा उसका, या कंपनी अगर एक्सपेंड करना चाहती है या डाइवर्सिफाई करना चाहती है तो उस केस में जो है उसको फाइनेंस की जरूरत पड़ेगी, और ये फाइनेंस कंपनीज securities issue करके लेती हैं। तो सर जैसा कि आप देख सकते हैं कि सर जो कंपनी है वो कैपिटल उठाती है ताकि वो अपने फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सके। किस केस में फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स होगी sir? Repayment of repayment of debt के केस में, एक्सपेंशन के केस में और डाइवर्सिफिकेशन के केस में। सर जो इंडिया की कंपनीज हैं सर उन्हें सारे के सारे काम सर लॉ के हिसाब से करने होते हैं, और अगर उन्हें कोई भी काम करना है तो उस केस में उनको परमिशन लेनी पड़ेगी। अब आपके एक माइंड में डाउट आ रहा होगा कि शिवम भाई मुझे एक बात बताओ कि अगर कंपनीज को हर एक केस में परमिशन लेने की जरूरत पड़ेगी तो क्या कंपनीज को इश्यू ऑफ securities के केस में परमिशन चाहिए? जी सर बिल्कुल चाहिए। और शिवम भाई ये परमिशन देता कौन है? तो सर इश्यू ऑफ सिक्योरिटी, तो सर कंपनीज जो है, कंपनी को securities issue करने की परमिशन जो है सेक्शन 23 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 देता है। सेक्शन 23 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 कहता है कि सर कोई भी कंपनी हो, भले वो पब्लिक हो या प्राइवेट हो, कैन issueShares, वो शेयर्स को इशू कर सकती है। अब सर मुझे एक बात बताइए कि सर अगर कोई भी कंपनी जो है अगर securities को इशू कर रही है तो सर उसे कुछ कानून का पालन करना पड़ेगा, राइट। फॉर एग्जांपल अगर कोई कंपनी अपने शेयर्स इशू कर रही है तो सर उसे जो है सेबी के रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा, रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ेगा। अब देखिए सर कंपनीज एक्ट यही कहता है कि सर अगर कोई भी कंपनी है वो अगर अपने शेयर्स को इशू कर रही है तो उस केस में जो कंपनी है उसे कंपनीज एक्ट 2013 के वो प्रोविजंस जो कि इश्यू ऑफ securities से रिलेटेड होंगे उसे फॉलो करना पड़ेगा। साथ ही साथ securities कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट 1956 के प्रोविजंस को भी फॉलो करना पड़ेगा। साथ ही साथ securities कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन रूल्स 1957 के प्रोविजंस को भी फॉलो करना पड़ेगा। और साथ ही साथ securities exchange board of India act 1992 के जो प्रोविजंस हैं, securities exchange board of India act 1992 के जो प्रोविजंस हैं उसे भी फॉलो करना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ इश्यू के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं इश्यू ऑफ securities को क्लासिफाई करना चाहूंगा। देखिए इश्यू ऑफ securities मेनली तीन कैटेगरीज में क्लासिफाई है। सबसे पहला आपका आ जाता है पब्लिक इश्यू, दूसरा आपका आ जाता है राइट इश्यू और तीसरा आपका आ जाता है प्रेफरेंशियल इश्यू। पब्लिक इश्यू में क्या होता है कि सर जो कंपनीज हैं वो इश्यू कर रही होती हैं securities किसको, पब्लिक को। और राइट इश्यू में क्या होता है कि जो कंपनीज हैं वो इश्यू कर रही होती है securities अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को। और प्रेफरेंशियल इश्यू में क्या होता है कि सर कंपनीज उनको securities issue कर रही होती हैं जिनको वो करना चाहती हैं, प्रेफर करती हैं। फॉर एग्जांपल एक कंपनी है जो कि चाहती है कि मिस्टर ए उनकी कंपनीज के securities को सब्सक्राइब कर लें। अब कंपनी क्या कर रही है, कंपनी प्रेफर कर रही है, पसंद कर रही है मिस्टर ए को अपना सिक्योरिटी होल्डर बनाना। तो इस केस में जो इशू कंपनी, जो इशू कंपनी मिस्टर ए को करेगी वो आपका प्रेफरेंशियल इशू होगा, राइट। अब टाइप्स ऑफ इशू की मैं बात करता हूं सर। देखिए सर जो टाइप्स ऑफ इशू मेनली जो है दो तरीके के जो है इश्यूज होते हैं। एक आपका होता है पब्लिक इशू और दूसरा आपका होता है प्राइवेट प्लेसमेंट। पब्लिक इशू में क्या होता है, जो कंपनीज होती हैं वो securities issue कर रही होती हैं ग्रुप ऑफ पीपल को, यानी पब्लिक को जो है securities issue कर रही होती हैं।
और अगर मैं प्राइवेट प्लेसमेंट की बात करूं तो सर इसमें जो कंपनीज होती हैं वो securities issue कर रही होती हैं to selected group of persons. Sir मैं आपको एक बात बताऊं कि सर जो पब्लिक इशू, जो पब्लिक इशू होता है और जो राइट इशू होता है, इसका जो प्रोसीजर होता है वो बहुत ज्यादा वास्ट होता है, डिटेल्ड प्रोसीजर होता है। लेकिन अगर मैं प्रेफरेंशियल इशू की बात करूं तो सर ये जो है इन दोनों के कंपैरिजन में सर सिंपल होता है। तो चलिए दोस्तों अब आगे बात कर लेते हैं। देखिए सेक्शन 23 सबसेक्शन 1 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 कहता है कि जो पब्लिक कंपनी है वो securities issue कर सकती है थ्रू पब्लिक इशू, क्या तो पब्लिक को इशू करके, through private issue, private issue करके और थ्रू राइट इशू, मतलब एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को इशू करके। अब सर अगर पब्लिक, पब्लिक कंपनी कर रही है तो उसके अंदर पब्लिक कंपनी की भी दो कैटेगरीज होंगी, या तो पब्लिक कंपनी अनलिस्टेड होगी या लिस्टेड होगी। शिवम भाई ये लिस्टेड और लिस्टेड क्या होता है? मान लीजिए सर जो पब्लिक कंपनी है उसके जो शेयर्स की ट्रेडिंग है वो स्टॉक एक्सचेंज से हो रही है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर बात करूं सर रिलायंस कंपनी की, तो आज उसके शेयर्स की ट्रेडिंग होती है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू, राइट। तो सर जब भी किसी कंपनी के शेयर लिस्टेड होते हैं किस पे, स्टॉक एक्सचेंज पे, तो सर वो कंपनी होती है लिस्टेड। और जब भी किसी कंपनी के shares recognise stock exchange, stock exchange से लिस्टेड नहीं होते तो वो आपके होते हैं unlisted, unlisted company. Public company है जो कि अनलिस्टेड है, तो उस केस में जब वो अपने securities को इशू करेगी तो उस केस में सर वो प्रोविजन ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 को फॉलो करेगी for the issue of securities. लेकिन अगर कोई पब्लिक कंपनी है जो कि लिस्टेड है, लिस्टेड है तो सर वो securities issue करते टाइम सर सर कंपनीज एक्ट 2013 के तो प्रोविजंस को फॉलो करेगी करेगी, साथ में सेबी एक्ट 1992 के भी प्रोविजंस को फॉलो करेगी, साथ ही साथ securities कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन 1956 को फॉलो करेगी, और साथ ही साथ, साथ ही साथ sir securities contract regulation rules 1957 को भी फॉलो करेगी। Now section 23 of section 23 subsection 2 of companies act 2013 कहता है कि प्राइवेट कंपनी जो है वो इशू कर सकती है अपने securities को थ्रू राइट या बोनस इशू या थ्रू प्राइवेट प्लेसमेंट। तो प्राइवेट प्लेसमेंट के थ्रू अपने शेयर्स को इशू कर सकती है प्राइवेट कंपनीज, और दूसरा आपका राइट या बोनस इशू के थ्रू। तो राइट इशू क्या होता है? राइट इशू वो इशू होता है जो कि आप एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को करते हैं, और बोनस शेयर्स क्या होता है, बोनस इशू क्या होता है? बोनस इशू केस में क्या कर रहे होते हैं आप अपने रिटेन अर्निंग्स को कैपिटलाइज करने के लिए अपने एम्प्लॉयज को फ्री में शेयर्स इशू कर रहे होते हो, तो that is known as bonus issue. अब बात कर लेते हैं Governing laws से related. Sir issue of securities के Governing laws से रिलेटेड हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए सर सेक्शन 24 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 सेबी को यानी security exchange board of India को पावर देता है कि वो मैटर्स जो हैं वो मैटर्स रेगुलेट कर सकता है जो कि रिलेटेड होंगे issue of shares, transfer of shares और नॉन पेमेंट ऑफ डिविडेंड से रिलेटेड। तो सर जो भी matters issue of securities, transfer of securities या नॉन पेमेंट ऑफ डिविडेंड से रिलेटेड जो भी मैटर्स होंगे, उन मैटर्स के डील करने की जो पावर है वो सेबी को देती है कौन? कंपनीज एक्ट का सेक्शन नंबर 24। साथ ही साथ जब सर जो, अ, कंपनीज एक्ट 2013 है उसका सेक्शन 24, 24 सेंट्रल गवर्नमेंट ट्राइब्यूनल और रजिस्ट्रार को पावर देता है कि वो उन मैटर से रिलेटेड डील कर सकते हैं जो मैटर से रिलेटेड होंगे return of allotment, redemption of preference share और अदर स्पेसिफाइड मैटर्स। देखिए सेबी क्या होती है? सेबी सर stock market की पुलिस होती है सर। जो stock market में गुनाह होते हैं उनको रोकने के लिए हमारे security exchange board of India है। अच्छा, सेंट्रल गवर्नमेंट आपको पता ही है। ट्राइब्यूनल मैं आपको बता रहा हूँ sir, tribunal actually sir companies का ना कोर्ट होता है, राइट। पहले क्या होता था, आज से 30 साल पहले हमारे इंडिया के अंदर एक कंपनी लॉ बोर्ड बना था जो कि कंपनी से रिलेटेड सारे मैटर्स को डील करता था, बट अब उसे रिप्लेस करके ट्राइब्यूनल बना दिया गया है। दो ट्राइब्यूनल्स हमारी, एक है नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल और दूसरा है नेशनल कंपनी अपीलेट ट्राइब्यूनल। अगर आप, अगर आप एनसीएलटी के डिसीजन से सेटिस्फाई नहीं हो तो in that particular case you can appeal to national company appellate tribunal. और रजिस्ट्रार आपको पता है सर, जहां पे आप जो अपनी कंपनी अपने बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की फाइलिंग करते हो वो आपके होते हैं रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। अच्छा, मैटर्स की मैं बात करूं तो सर एक आपका होता है रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट से रिलेटेड मैटर्स। शिवम भाई, रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट क्या होता है? एक्चुअली सर जब भी कंपनीज अपने शेयर्स अलॉट करती हैं तो उस केस में कंपनी को एक रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट फाइल करना होता है। किसको? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को। जो कंपनी है वो रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट में बता रही होती है कि हमने जो है इतने इतनी सिक्योरिटी इश्यू करी, हमने इतने लोगों को इश्यू करी और ये इनकी डिटेल्स हैं। तो अलॉटीज का जो डिटेल होता है वो रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट के अंदर मेंशन होता है। तो अगर रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट का कोई भी कॉन्सेप्ट होता है या कोई भी जो है मैटर है तो उससे रिलेटेड ये तीन बॉडीज डील करती हैं। और नेक्स्ट है रिडक्शन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स। जो कंपनीज एक्ट है वो जो है सेबी को पावर देती है कि वो इनसाइडर ट्रेडिंग और फॉरवर्ड डीलिंग से जो रिलेटेड मैटर्स हैं उनमें डील कर सके। शिवम भाई, इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होती है? यार इनसाइडर ट्रेडिंग ना एक फाइनेंशियल मार्केट का एक क्राइम होता है। एक्चुअली इनसाइडर ट्रेडिंग के अंदर क्या होता है कि अगर मान लीजिए मैं किसी कंपनी के शेयर्स की ट्रेडिंग कर रहा हूं और, और जिस कंपनी के शेयर्स की मैं ट्रेडिंग कर रहा हूं उस कंपनी की इनसाइडर इंफॉर्मेशन लीक कर रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल कि मान लीजिए कंपनी है एबीसी लिमिटेड, एबीसी लिमिटेड के जो कंपनीज के जो शेयर्स हैं वो मैं इन्वेस्ट करना चाहता हूं उन शेयर्स के अंदर। अब क्या हुआ कि सर मैंने एबीसी लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में से किसी एक बंदे को जो है पैसे देकर खरीद लिया और मैंने उसको कहा कि देख भाई जब भी कोई इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट होगा तो मुझे कॉल करके बता दियो। अब जो है वो जो डायरेक्टर था उसने एक दिन कॉल किया और उसने बोला कि शिवम भाई हमारी कंपनी जो है एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट करने जा रही है किसी दूसरी कंपनी के साथ, जिसकी वजह से हमारी कंपनी के जो प्रॉफिट्स है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। तो अब मैं समझ गया कि अगर कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा तो उसके बाद जो कंपनीज के शेयर्स की जो डिमांड है, जो, जो एबीसी कंपनी, कंपनी है उसके जो शेयर्स की डिमांड है वो बढ़ जाएगी। तो इसीलिए मैंने क्या किया, मैंने सर एबीसी कंपनीज के जो है बहुत सारे शेयर्स सेकेंडरी मार्केट से खरीद लिए।
अब जैसे ही वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया, मैंने उन मैं, मैंने उन शेयर्स को बेचा और मैं जो है मार्केट से एग्जिट हो गया। मैंने उन शेयर्स को बेचा और मैं मार्केट से एग्जिट हो गया। तो इसे कहते हैं शेयर्स पंप एंड डंप करना, राइट। तो सर जब भी मैं सर इनसाइडर इंफॉर्मेशन लीक करके अपने शेयर्स की ट्रेडिंग कर रहा हूं तो that is known as insider trading, right. तो इनसाइडर ट्रेडिंग की वजह से क्या होता है, जो stock market पे होता है, अब मान लीजिए कोई पर्सन है जो कि इनसाइडर ट्रेडिंग कर रहा है और जो है stock market के अंदर स्कैम्स कर रहा है, तो उस केस में, उस केस में क्या होता है कि जो लोगों का ट्रस्ट होता है stock market के अंदर वो कम हो जाता है। और जब लोगों का ट्रस्ट stock market के अंदर कम हो जाता है तो लोग जो है पैसा मार्केट के अंदर नहीं डालते हैं, जिसकी वजह से जो डायरेक्ट कैपिटल फॉर्मेशन है इकोनॉमी की वो नहीं हो पाती। और डायरेक्ट कैपिटल फॉर्मेशन अगर इकोनॉमी की नहीं होती है तो उस केस में क्या होता है, जो हमारी जो इकोनॉमी होती है, इकोनॉमी की जो जीडीपी है वो डाउन जा रही होती है। तो सर stock market को हम लोग पल्स रेट कहते हैं सर इकोनॉमी का। और सर मैं आपको एक बात बताऊं कि सर अगर, अगर एक बार stock market नीचे गिरना शुरू होता है तो सर जो इकोनॉमी है उसे बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है।
न पूछो कि मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफ़र का इरादा किया है। न हारूंगा कभी मैं हौसला, ये मैंने खुद से वादा किया है। और प्लीज़ यार Businesskatha को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो पे हमने मेहनत बहुत ज़्यादा किया।